Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। आज हम लोग Test-13 के अंतर्गत UPSC Prelims से संबंधित भारत के प्राचीन और मध्यकालीन भारत के प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, वेदांत संप्रदाय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। विशिष्टाद्वैतवाद ज्ञान को मोक्ष प्राप्ति का मुख्य साधन मानता है। अद्वैत वेदांत ब्रह्म की उपस्थिति को नहीं मानता है। वेदांत की अगर हम बात करें तो वेदांत दो शब्दों से मिलकर बना है, वेद धन अंत, यानी कि इसका मतलब निकल कर आया वेदों का अंत। वेदांत दर्शन का मूल हमें उपनिषदों में देखने को मिलता है और वेदांत के अनुसार ब्रह्म ही सत्य है और बाद बाकी सब कुछ माया है। अब देखिए, जैसे कोई अब विचार या कोई संप्रदाय या कोई दर्शन विकसित होता है तो जैसे जैसे साल गुजरते हैं उसमें कुछ नए दार्शनिक भी जुड़ते हैं और उन दार्शनिकों में मतभेद भी होता है, वो अपने विचार भी यहाँ पर ऐड करते हैं और ऐसे करके कुछ नई शाखाएं भी बनती हैं। तो यहाँ पर वही हुआ है। वेदांत संप्रदाय में 9वीं शताब्दी में शंकराचार्य जुड़े और शंकराचार्य ने यहाँ पर कुछ दार्शनिक फेरबदल की है। ये शंकराचार्य ने यहाँ पर क्या किया है, इन्होंने दार्शनिक हस्तक्षेप किया है और दार्शनिक हस्तक्षेप के बाद इन्होंने एक परिवर्तनों के साथ अद्वैत वेदांत लॉन्च किया है, यानी अद्वैत वेदांत इन्होंने दिया है। अब जो शंकराचार्य हैं, इनका जो अद्वैत वेदांत है, इसमें इन्होंने ब्रह्म को किसी विशेष गुण से रहित माना है, यानी कि अद्वैत वेदांत जो है ये ब्रह्म की उपस्थिति को नहीं मानता है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। अब ये मानते क्या हैं, इन्होंने ज्ञान को जो है मोक्ष प्राप्ति का मुख्य साधन माना है। अद्वैत वेदांत के समर्थक यानी शंकराचार्य जी ने अद्वैत वेदांत में ज्ञान को मोक्ष प्राप्ति का मुख्य साधन माना है। इनका मानना यह है जिस व्यक्ति, जिस व्यक्ति को वास्तविक ज्ञान है वो मोक्ष प्राप्त कर जाएगा। ये अद्वैत वेदांत का विचार है। अब आगे बढ़ते हैं, यहां तो 9वीं शताब्दी की बात होगी। अब आगे समय आता है 12वीं शताब्दी का। अब 12वीं शताब्दी में यहां पर एक और दार्शनिक हुए हैं जिनका नाम है रामानुजन। रामानुजन ने भी यहां पर ये भी वेदांत संप्रदाय से सहमत नहीं है। फिर इन्होंने अपने और विचार जोड़े हैं और उसके उपरांत विशिष्टाद्वैतवाद का विकास हुआ है, यानी कि वेदांत संप्रदाय की एक और शाखा जिसका नाम है विशिष्टाद्वैतवाद, इसका विकास हुआ है। अब विशिष्टाद्वैतवाद क्या मानता है? विशिष्टाद्वैतवाद में मोक्ष प्राप्ति का मुख्य साधन भक्ति माना है, यानी कि ये भक्ति परंपरा के समर्थक हैं। भक्ति और प्रेम को इन्होंने माना है मोक्ष प्राप्ति का मुख्य साधन। तो इस हिसाब से आपका पहला वाला कथन जो है गलत हो जाएगा। तो यहां पर आपका केवल सेकंड वाला कथन सही है, तो आंसर है आपका पहले का भी केवल सेकंड।
दूसरा प्रश्न है आपका, दिल्ली सल्तनत काल के दौरान प्रयुक्त खालसा भूमि शब्द का अर्थ है सुल्तान के प्रत्यक्ष नियंत्रण वाली भूमि, अधिकारियों को उनकी सेवाओं के भुगतान के रूप में प्रदत्त भूमि, धार्मिक नेताओं या धार्मिक संस्थानों को प्रदत्त या अनुदान में दी गई भूमि, उपरोक्त में से कोई नहीं। दिल्ली सल्तनत काल में राजस्व प्रशासन में भूमि सुधार लागू किए गए थे और भूमि को तीन श्रेणियों में डिवाइड किया गया था। इनमें एक भूमि जो थी वो थी इक्ता भूमि। तो इक्ता भूमि जो थी ये अधिकारियों को उनकी सेवाओं के भुगतान के रूप में प्रदत्त की जाती थी, तो ये इक्ता भूमि थी। अगले प्रकार की जो भूमि होती थी वो खालसा या खलीसा भूमि बोली जाती थी, जो कि आपके पहले वाले ऑप्शन में लिखी हुई है। तो खालसा भूमि में क्या था, खालसा या खलीसा भूमि में क्या था, सुल्तान के प्रत्यक्ष नियंत्रण वाली भूमि थी और यहां से जो भी राजस्व एकत्रित किया जाता था उससे शाही दरबार, शाही जो घराने थे उनका रखरखाव पर उनको ये खर्च किया जाता था। तो ये सुल्तान के प्रत्यक्ष नियंत्रण वाली भूमि थी। तो यहां पर आपका ए वाला विकल्प सही है। वहीं धार्मिक नेताओं या धार्मिक संस्थानों को प्रदत्त या अनुदान में दी गई भूमि को इनाम भूमि कहते थे। इसको इनाम भूमि के नाम से जाना जाता था। तो यहाँ तीन प्रकार की भूमि है, तीनों प्रकार की भूमि में आपकी खालसा वाली सुल्तान के प्रत्यक्ष नियंत्रण वाली भूमि है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है सेकंड का ए वाला। तीसरा प्रश्न है आपका, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, दोहरी फसल की शुरुआत परिपक्व हड़प्पा चरण में हुई। उत्तर हड़प्पा चरण के मृदभांडों में अलंकरण का अभाव है और ये परिपक्व चरण की तुलना में कम चमकीले हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में हमें दो चरण देखने को मिलते हैं, एक तो आपका परिपक्व है और दूसरा वाला जो चरण है इसके बाद वो है उत्तर चरण है। ये दो चरण हमें यहां पर देखने को मिलते हैं। जो उत्तर चरण है यहां तक हड़प्पा संस्कृति अपने में पूरी तरह से खत्म होने की स्थिति में पहुंच चुकी थी और यहां पर हमें कृषि का विविधीकरण देखने को मिलता है। इस चरण की एक प्रमुख प्रगति ये थी उत्तर चरण की, यहां पर हमें दोहरी फसल की पद्धति देखने को मिलती है, यानी कि यहाँ गेहूं और जौ की रबी फसलें और चावल और बाजरा ज्वार की खरीफ फसलें भी हमें उगवाने के यहाँ पे साक्ष्य मिलते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि दोहरी फसल की शुरुआत परिपक्व हड़प्पा चरण में नहीं हुई बल्कि उत्तर हड़प्पा चरण में हुई है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत है। जो आपका उत्तर हड़प्पा चरण है तो यहाँ की इस अवधि में हड़प्पा के चित्रित मृदभांडों के स्थान पर कम जटिल डिजाइन वाले चित्रित धूसर मृदभांडों की शुरुआत की गई थी और सभी उत्तर हड़प्पाई स्थलों पर मानव मूर्तियों का अभाव है। परिपक्व हड़प्पा मृदभांडों की तुलना में जो उत्तर हड़प्पा चरण के मृदभांड हैं ये कम चमकीले थे, मृदभांड मोटे और मजबूत थे। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन आपका सही है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है तीसरे का बी, केवल सेकंड।
चौथा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, पूर्व वैदिक काल में राजा का पद वंशानुगत हो गया था। ऋग्वैदिक काल की कबीलाई सभाओं में महिलाओं को विदथ में शामिल होने की अनुमति नहीं थी। ऋग्वैदिक काल में प्रशासनिक तंत्र या आर्य अपने सफल युद्ध नेतृत्व की वजह से कबीलाई प्रमुख के साथ कार्य करते थे और उन्हें राजन कहा जाता था। यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि पूर्व वैदिक काल में जो राजा का पद था वो वंशानुगत नहीं था। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाए, क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है कि पूर्व वैदिक काल में राजा का पद वंशानुगत हो गया था, जो कि गलत है। ऋग्वेद में कई कबीलाई सभाओं जैसे कि सभा, समिति, विदथ, गढ़ का उल्लेख मिलता है और ये सभाएं विचारात्मक, सैन्य और धार्मिक कार्यों को किया करती थीं। ऋग्वैदिक काल की सभाओं में विदथ में महिलाओं को भी भाग लेने की अनुमति थी। यहाँ पर लिखा है महिलाओं को भाग होने लेने की यहाँ पर विदथ में अनुमति नहीं थी, जो कि गलत है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही गलत हैं, तो आपका आंसर होगा यहाँ पर चौथे का डी, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। पांचवा प्रश्न है आपका, मणिपुरी नृत्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इस नृत्य का रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा शांति निकेतन में प्रशिक्षण दिया गया। इस नृत्य में चेहरे की अभिव्यक्ति का महत्व है और चेहरा ढका हुआ नहीं होता है। 18वीं शताब्दी में मणिपुर के राजा भागचंद्र ने मणिपुरी नृत्य को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया और आधुनिक काल में रविन्द्रनाथ टैगोर ने मणिपुरी नृत्य को शांति निकेतन में प्रवेश देकर इसे ख्याति अर्जित कराई। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। मणिपुरी नृत्य में चेहरा पतले पर्दे से ढका हुआ होता है और इसमें चेहरे की जो है कम महत्ता होती है, यानी यहाँ पर लिखा हुआ है चेहरे का अत्यधिक महत्व होता है, नहीं, चेहरे की यहाँ पर कम महत्ता होती है और मुद्राओं का सीमित प्रयोग किया जाता है। इसमें मुख्यतः हाथ और घुटने के स्थानों की मंद और लालित्यपूर्ण गति पर बल दिया जाता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, केवल पहला वाला सही है। तो आपका सही आंसर है आपका पांचवें का ए, केवल एक। छठवां प्रश्न है आपका यहाँ पर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से किसे संदर्भित करते हैं? वह अष्ट दिग्गजों में से एक थे, उन्होंने मनुचरितम की रचना की। हरिहर रायचूर, अल्लासनी पेद्दनु, इब्न बतूता, तेनाली रामकृष्ण। राजा कृष्णदेव राय साहित्य और कला के महान संरक्षक थे और उन्हें आंध्र भोज के नाम से भी जाना जाता था। अष्ट दिग्गज नाम से प्रसिद्ध आठ विद्वान उनके शाही दरबार के अंग थे।
अल्लसान जो अल्लसानी पेद्दन जो लिखा हुआ है यहाँ पर, तो अल्लसानी पेद्दन उनमें सर्वश्रेष्ठ थे और उन्हें आंध्र कविता का पितामह कहा जाता है। अल्लसानी पेद्दन ने मनुचरितम की रचना की थी, जिसमें विजयनगर समाज में चार वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इनके अस्तित्व का संदर्भ हमें देखने को मिलता है। तो अल्लसानी पेद्दन जो है राजा कृष्णदेव राय के अष्ट दिग्गजों में से एक थे। ध्यान देना, किसके? राजा कृष्णदेव राय के अष्ट दिग्गजों में से एक थे ये। तो यहां पर आपका सही आंसर जो है वो है बी वाला। सातवां प्रश्न है आपका, दिल्ली सल्तनत के खिलजी वंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार सुधार और मूल्य नियंत्रण का कार्य किया था। अलाई दरवाजा खिलजी शासन के दौरान बनाया गया था। भूमि राजस्व नगद और अनाज दोनों रूपों में एकत्रित किया जाता था। अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में चार अलग अलग बाजारों की स्थापना की, एक अनाज के लिए, दूसरा कपड़ा, चीनी, सूखे फल और मक्खन और तेल के लिए, तीसरा घोड़ों, दासों और मवेशियों के लिए, और चौथा जो था विविध प्रकार की वस्तुओं के लिए था। सभी वस्तुओं की कीमत तय करने के लिए विनियम जारी किए गए थे। तो अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार सुधार और मूल्य नियंत्रण का कार्य किया था। तो ये कथन आपका सही हो जाएगा। सेकंड वाला कथन भी सही है। अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई दरवाजा के नाम से प्रसिद्ध एक प्रवेश द्वार भी बनवाया था और सिरी में एक नई राजधानी का निर्माण भी करवाया था। तो यहां पर आपका सेकंड वाला भी सही है। तीसरा वाला जो कथन है ये गलत है। सुल्तान द्वारा सैनिकों को नगद वेतन भुगतान करने में सक्षम बनाने के लिए नगद में राजस्व एकत्रित किया जाता था, ना कि अनाज के रूप में। तो ये अनाज के रूप में नहीं किया जाता था, बल्कि ये नगद रूप में किया जाता था। तो यहां पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है सातवें का ए, केवल एक और दो। आठवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है, आपको बताना है। ऋग्वैदिक काल में सोम को वनस्पतिक देवता माना जाता था। ऋग्वैदिक ग्रंथों में देवी यानी महिला ईश्वर का साक्ष्य नहीं पाया गया है। देखिए यहां पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सोम को पौधों का देवता माना जाता था और उनके नाम पर एक मादक पेय का नाम रखा गया था। ऋग्वेद में कई श्लोकों में पौधों से इस पेय को तैयार करने की विधि की व्याख्या की गई है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन यहां पर सही नहीं है। यहां पर लिखा हुआ है ऋग्वैदिक ग्रंथों में देवी का साक्ष्य नहीं पाया गया। सरस्वती नदी को समर्पित यहां पर कई श्लोक देखने को मिलते हैं जिन्हें एक महत्वपूर्ण देवी माना जाता था, यानी ऋग्वैदिक ग्रंथों में सरस्वती नदी को लेकर कई श्लोक हैं।
और सरस्वती को वहां पर देवी के रूप में माना गया है, तो ऑब्वियस सी बात है कि यहां पर देवी के भी साक्ष्य हैं। तो यहां पर सेकंड वाला कथन इस हिसाब से गलत हो जाएगा। केवल पहला वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर होगा यहां पर आठवें का ए, केवल एक। नौवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित साहित्यिक कृतियों को सही कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यानी ये साहित्यिक कृतियां हैं, इनको सही क्रम में व्यवस्थित करना है। मेगस्थनीज द्वारा रचित इंडिका, महाभाष्य, सुलभ सूत्र, श्रौत सूत्र। देखिए 600 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईसा पूर्व में श्रौत सूत्र लिखे गए हैं, यानी कि श्रौत सूत्र जो है लिख दे रहा हूं मैं, 600 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईसा पूर्व के मध्य लिखे गए हैं। सुलभ सूत्र की बात करें तो 500 ईसा पूर्व में सुलभ सूत्र और दीर्घ निकाय लिखे गए हैं। 500 ईसा पूर्व में सुलभ सूत्र और दीर्घ निकाय लिखे गए हैं। आगे हम बात करें यहां पर 400 ईसा पूर्व में आपका मेगस्थनीज द्वारा रचित इंडिका लिखी गई है, यानी 400 ईसा पूर्व में आपकी ये लिखी गई है। महाभाष्य की रचना जो थी ये पतंजलि ने की थी और ये रचना जो है 150 ईसा पूर्व की गई है, यानी 150 ईसा पूर्व। तो आप सही क्रम लगा लीजिए। पहला जो है, सबसे पहला जो आएगा चौथे नंबर पर आएगा श्रौत सूत्र आएगा, उसके बाद आपका जो आएगा सुलभ सूत्र आएगा, उसके बाद आपका जो आएगा वो पहला वाला मेगस्थनीज द्वारा रचित इंडिका आएगी, उसके बाद आपका महाभाष्य आएगा, यानी 4 3 1 2। तो आपका सही जो आंसर है नौवें का बी वाला, 4 3 1 2। दसवां प्रश्न है आपका, भारतीय मंदिरों की मूर्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है। पहला है यहां पर, द्वारपालों की मूर्तियां आमतौर पर नागर मंदिरों के गर्भगृह के प्रवेश द्वार पर पाई जाती हैं। अगला है, भारत में नौका की एकमात्र गुहा मूर्ति कन्हेरी गुफा में पाई जाती है। देखिए, मूर्तिकला के संबंध में प्रत्येक क्षेत्र और काल ने क्षेत्रीय विविधताओं के साथ अपनी विशिष्ट शैली की मूर्तियों का निर्माण किया। यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत है। जो भयानक द्वारपालों की जो मूर्तियां हैं ये द्राविड़ मंदिरों की विशेषता है, ना कि नागर मंदिरों की। द्राविड़ का मतलब दक्षिण भारतीय जो मंदिर हैं, द्राविड़ मंदिर, उनकी विशेषता है, ना कि नागर की। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन यहां बिल्कुल सही है। भारत में नौका की एकमात्र गुहा मूर्ति मुंबई की कन्हेरी गुफाओं में पाई गई है और यह सालसेट नामक द्वीप पर स्थित है जो मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन आपका सही है। आपका सही आंसर है दसवें का बी वाला, यानी केवल दूसरा।
ग्यारहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, ताम्रपाषाण युग में लोगों की जीवन प्रत्याशा कम होती थी। पाषाण युग में मानव बस्तियां मुख्यतः पहाड़ी क्षेत्रों के समीप पाई जाती थीं। पश्चिमी महाराष्ट्र में बड़ी संख्या में बच्चों के दफन होने से ताम्रपाषाण कालीन संस्कृतियों की कमजोरी स्पष्ट होती है। खाद्य उत्पादक अर्थव्यवस्था होने के बावजूद यहाँ पर शिशु मृत्यु दर अधिक थी। इसका मुख्य कारण कुपोषण, चिकित्सा ज्ञान की कमी और महामारियों का प्रकोप हो सकता है। किसी भी हाल में ताम्रपाषाण सामाजिक और आर्थिक पैटर्न ने लोगों में दीर्घायु को बढ़ावा नहीं दिया है, यानी कि इनकी जीवन प्रत्याशा काफ़ी कम होती थी। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन जो है ये भी आपका सही है, यानी सेकंड वाला कथन भी आप सही है। पाषाण युग में मानव बस्तियां मुख्यतः पहाड़ी क्षेत्रों के समीप पाई जाती थीं। पाषाण युग के लोगों को एक विशिष्ट समस्या का सामना करना पड़ा, चूंकि उन्हें पत्थर से बने औजारों और हथियारों पर लगभग पूरी तरह से निर्भर रहना पड़ता था, इसलिए ये पहाड़ी इलाकों से दूरस्थ बस्तियां नहीं ढूंढ पाते थे और पहाड़ी इलाकों में ही अपनी बस्तियां बनाते थे। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही हैं, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर ग्यारह का सी, यानी एक और दो दोनों। बारहवां प्रश्न है आपका, मुगलों द्वारा फारसी को प्रशासन की आधिकारिक भाषा के रूप में चुनने के पीछे निम्नलिखित में से कौन से कारण थे? पहला है, किसी भी भारतीय भाषा ने आधिकारिक भाषा के रूप में भारत में एक नए शासन की स्थापना के प्रतीक को कम कर दिया होता। मुगलों की मातृभाषा तुर्की उस समय भारत में लोकप्रिय नहीं थी। अरबी भाषा को इसलिए नहीं चुना गया था क्योंकि उसमें खलीफा के प्रति निष्ठा प्रदर्शित होती हो सकती थी। देखिए यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत की आधिकारिक भाषा का चयन करते समय मुगलों के पास अरबी, तुर्की, फारसी या किसी भी भारतीय भाषा जैसे कुछ विकल्प थे, लेकिन मुगलों ने कुछ मुख्य कारण थे जिनकी वजह से फारसी को चुना। पहली बात यह थी कि अरबी भाषा के चयन से शायद खलीफा के प्रति किसी प्रकार की निष्ठा दिखे, इसलिए इस भाषा का चयन नहीं किया गया था। तो यहाँ पर आपका पहला वाला, तीसरा वाला कथन जो है ये बिल्कुल सही है। इसके अलावा आप ये देखेंगे तुर्की भाषा फारसी की तरह विकसित नहीं थी और भारतीयों के लिए भी पूरी तरह से ये नई भाषा थी, यानी कि तुर्की भाषा जो थी वो भी बहुत ज़्यादा विकसित नहीं थी और उस समय भारत में इतनी ये लोकप्रिय भी नहीं थी। तो सेकंड वाला भी सही है।
तुर्की जो है ये मुगलों की मातृभाषा थी। बाबर ने इस भाषा में अपनी कविता और संस्मरण लिखे हैं। किसी भी भारतीय भाषा के चयन में, चयन से भारत में नए शासन की स्थापना का प्रतीक कम हो सकता था, इस वजह से भी इन्होंने फारसी भाषा को ही तवज्जो दी। तो यहाँ पर आपका सही जो आंसर है, यानी यहाँ पर तीनों ही कथन सही हैं, तो आपका जो सही आंसर है वो है बारह का डी, एक दो और तीन। तेरहवां प्रश्न है आपका, फड़ चित्रकारी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। यह एक पट्ट चित्रकारी है जो मूल रूप से राजस्थान से संबंधित है। इसमें स्थानीय देवताओं के कारनामों को दर्शाया जाता है और इन्हें प्राय पारंपरिक गायकों के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। देखिए, फड़ चित्रकारी मुख्य रूप से राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में प्रचलित है। जो राजस्थान का भीलवाड़ा जिला है ये वहां पर प्रचलित है। फड़ चित्रों के मुख्य विषय स्थानीय देवता और उनकी शौर्य गाथाएं तथा पूर्ववर्ती महाराजाओं की कथाएं हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। फड़ एक प्रकार की पटचित्रकारी है। इसमें स्थानीय देवताओं के कारनामों को दर्शाया जाता है और इन्हें प्राय पारंपरिक गायकों के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है और जहां गायक विभिन्न विषय का गायन द्वारा वर्णन करते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है, तो आपका सही आंसर है तेरह का सी, एक और दो दोनों। चौदहवां प्रश्न है आपका, गांधार कला शैली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है। पहला है यहां पर, बैठे हुए बुद्ध को हमेशा कमल के आसन और ध्यानमग्न मुद्रा में दर्शाया जाता है। अगला है, बुद्ध के चित्रों को अधिकांशतः उनके सिर के चारों ओर एक प्रभामंडल के साथ चित्रित किया गया है। बुद्ध की पोशाक कई परतों के साथ यथार्थवादी है। देखिए, पहला वाला कथन यहां पर सही नहीं है। गांधार कला में बुद्ध को पारंपरिक भारतीय तरीके से में पालथी मारकर बैठे हुए दिखाया गया है। हालांकि मथुरा कला में आदर्श योगी मुद्रा, कमल के आसन और ध्यान मुद्रा को दर्शाया गया है। मथुरा कला के कलाकारों ने ग्रीको रोमन यथार्थवादी विशेषताओं को अस्वीकार कर दिया और मूर्तियां बनाने के लिए प्राकृतिक विशेषताओं को चुना। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन इस हिसाब से गलत हो जाएगा। बैठे हुए बुद्ध को हमेशा कमल के आसन और ध्यानमग्न मुद्रा में दर्शाया जाता है, ये जरूरी नहीं है, ठीक है। यानी गांधी जो आपकी गांधार शैली है, यहाँ पर बुद्ध को पारंपरिक भारतीय तरीके से पालती मारकर बैठे दिखाया गया है। तो यहाँ पर पहला वाला कथन गलत हो जाएगा।
सेकंड वाला कथन है आपका जो है ये सही है। गांधार कला की एक और विशिष्ट विशेषता ये है, यहाँ पर समृद्ध निकासी है। इसके अलावा जो आपकी समृद्ध नक्काशी है, निकासी में बोल रहा हूं, नक्काशी है, विस्तृत अलंकरण है और जटिल प्रतीकवाद है। गांधार बुद्ध का सौंदर्य जो गुण है वो मथुरा बुद्ध के सौंदर्य गुण से अलग है। बुद्ध और बोधिसत्व की आकृतियां ग्रीक भगवान अपोलो के चौड़े कंधों और सिर के चारों ओर प्रभामंडल की भांति ने दर्शाया गया है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। तीसरा वाला कथन भी यहां पर बिल्कुल सही है। यहां पर आप ये देखेंगे बुद्ध की पोशाक को कई परतों के साथ यथार्थवादी रूप में दर्शाया गया है, यानी मांसपेशियों, नाखूनों, बालों जैसी शारीरिक विशेषताओं को बहुत विस्तार के साथ इसमें दर्शाया गया है। तो यहां पर आपका केवल सेकंड और थर्ड कथन सही है, तो आपका सही आंसर है चौदह का ए, केवल दो और तीन। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, चोल साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। राजा राजराज प्रथम ने कलिंग पर आक्रमण कर विजय प्राप्त की थी। राजा राजेंद्र प्रथम ने श्रीलंका पर विजय प्राप्त की। चोल साम्राज्य का संस्थापक विजयालय था, ये बात आप जानते हैं। इसका जो संस्थापक था चोल साम्राज्य का वो विजयालय था। 815 ईस्वी में उसने मुट्टरियारों से तंजौर को जीता और दुर्गा देवी के मंदिर का निर्माण करवाया। राजराज प्रथम के शासनकाल में चोल साम्राज्य की सीमा का विस्तार पांड्य, चेर और मदुरै तक हो गया था। उसने श्रीलंका पर आक्रमण कर उसके उत्तरी भाग को अपने साम्राज्य में मिला लिया था। यानी इसने कलिंग पर नहीं किया है बल्कि श्रीलंका पर आक्रमण किया है। और इसकी सीमाएं कहां तक, कहां कहां तक विस्तार है? पांड्य, चेर और मदुरै तक इनका विस्तार है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन भी यहां पर सही नहीं है। यहां पर लिखा है राजा राजेंद्र प्रथम ने श्रीलंका पर विजय प्राप्त की थी। राजेंद्र प्रथम ने, देखिए यहां पर राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम के शासनकाल का एक अत्यंत उल्लेखनीय सैनिक अभियान जो है वो कलिंग युद्ध है। राजेंद्र प्रथम के समय का जो अभियान है वो कलिंग आक्रमण है, ना कि श्रीलंका विजय। श्रीलंका विजय जो है वो राजराज प्रथम के समय का है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन भी गलत हो जाएगा। यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन गलत हैं। तो आपका आंसर है पंद्रह का डी, ना तो एक और ना ही दो। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।